कहते हैं अच्छाई हर किसी से और हर कोई अच्छाई से जुड़ा होता है ये इंडिया के कोने कोने से आई हुई अच्छाई की कहानिया है भारत ये एक ऐसा देश है जहां लोगों के लिए खाने और खिलाने दोनों की बहुत एहमियत है लेकिन इसके बाद भी हमारे देश में आज भी कुछ लोग हैं जो इज़त की रोटी नहीं खा पाते और यही बाद केरला की मीनू पॉलीन को परिशान कर रही थी जब वो रेस्टरॉन बिजनेस में उतरी इसलिए 2016 में मीनू ने अपने रेस्टरॉन के बाहर लगाया नन्ममरम एक फ्रिज जिसमें 24 घंटे गरीबों के लिए खाना रहता है ये खाना कोई भी बिना सम्मान खोए अपने लिए ले सकता है इसलिए जाता है उसको इस फ्रिज में रख दिया जाता है मेनू काई का बिशा घाया नरस ओना बुंकद का बाया बियोस। इसलिए जाता है के सकता है इसलिए गर्का 우den बशें लेस्चेब होए इसलिए रेस्टें की सर्शका कराकर थोगम में परेकल ने जाता है बिंद के धर को आपके साह tin मेनु का मानना है कि जो चीज किसी एक के काम की नहीं, वो किसी दूसरे की जरूरत पूरी कर सकती है नन्म मरम के साथ वो कई गरीबों को इज़त की जिंदगी देती रहेंगी रजनी गंधा सिल्वर पर्ल्स मेनु का समाज के लिए किये गई योगदान का सम्मान करता है जो उन्हें पर्ल अव इंडिया बनाती है क्या आप जानते हैं ऐसी कुछ कहानिया? जानते हों तो हमें बताईए और दुनिया में अच्छा ही बढ़ाईए